दोस्तों, हरियाणा बोर्ड का जो एग्ज़ाम है टेंथ ट्वेल्थ का, वो 2021 के लिए बता दिया गया है कब से है। डेट शीट अभी जारी नहीं हुई है, लेकिन टाइम आपको पता चल गया है कि परीक्षाएँ जो है आपकी 20 अप्रैल से चालू होंगी और कब ख़त्म होगी ये भी मैं आपको इस पूरे वीडियो में बता दूँगा। साथ ही साथ आपका जो paper है वो तीन घंटे का ना होके ढाई घंटे का होगा। ये सबसे बड़ी जो चेंजिंग है इसमें की गई है, तो मैं आपको बता रहा हूँ। देख रहे हैं जैसा कि आप, ये दस तारीख की न्यूज़ है, दस फरवरी आज की न्यूज़ देख रहे हैं आप। यहाँ पे देखिए क्या है, अब मैं आपको समझा देता हूँ। एक मिनट का वीडियो है, जल्दी से देख लें इसका और इसको समझ लें। ये आपका हरियाणा टेंथ और ट्वेल्थ की परी, बोर्ड परीक्षाएँ जो 2021 की तैयारी में जुटे स्टूडेंट के लिए काम की खबर ये है कि हरियाणा विषय यानी कि शिक्षा बोर्ड जो है BSEH भिवानी ने राज्य के संबंध शासकीय और गैर शासकीय विद्यालयों में कक्षा 10 और बारहवीं के स्टूडेंट के लिए शैक्षिक वर्ष यानी 2020-21 के लिए जो है परीक्षाओं की तारीख की घोषणा कर दी है। इसमें जो है आपका बोर्ड परीक्षा मंगलवार 9 फरवरी 2021 को दी गई आधिकारिक सूचना, यानी कि मंगलवार को ये बोर्ड सूचना दी गई थी, तो आज की डेट में छपा है ये के हिसाब से सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी टेंथ और ट्वेल्थ की कक्षाओं का जो परीक्षा है वो 20 अप्रैल से किया जाएगा। वहीं इस वर्ष बोर्ड की परीक्षाएँ जो है 31 मई तक चलेंगी, 20 अप्रैल से 31 मई तक चलेंगी। हालांकि जो हरियाणा बोर्ड है इसमें एग्ज़ाम पैटर्न में बदलाव किया गया है, तो ये बताता हूँ कौन कौन सा है आपका। जो पूरे देश में फैली महामारी के कारण जो है आपका जो कक्षाओं के सभी के कई विभिन्न राज्यों में भी सभी जगह सिलेबस कम कर दिया गया है और पैटर्न में संशोधन कर दिया गया। इसी क्रम में हरियाणा बोर्ड ने जो सेकेंडरी एजुकेशन का है उसने कक्षाओं की परीक्षाओं का एग्ज़ाम पैटर्न में बदलाव किया गया है और बोर्ड की अध्यक्ष जगबीर सिंह द्वारा मीडिया को दी गई जानकारी के अनुसार पैटर्न बदल दिए गए हैं। इसके अंतर्गत जो है इस बार बोर्ड परीक्षाओं के प्रश्न पत्रों में पचास फीसदी एम सी क्यूज़ आएंगे, यानी बहुविकल्पीय प्रश्न आएंगे, ये आपको ध्यान रखना है। और इसके अतिरिक्त जो है हर paper की अवधि तीन घंटे से घटा करके ढाई घंटे रख दी गई है। ये आपके लिए मेन इंपॉर्टेंट है कि आपके पास समय कम कर दिया है, जैसे सिलेबस कम किया है तो समय भी कम कर दिया है। तो आपका जो है पचास एम सी क्यू आएंगे, ये मेन चीज़ है, इसके हिसाब से आपको तैयारी करनी है। जल्दी आपके जो डेट शीट है उसको हम जारी कर देंगे इसी चैनल पे, आप बने रहिए। और आपके जो मॉडल papers अगर बोर्ड जारी करता है तो उसको हम जल्दी ही जारी करने वाले हैं। Thank you very much for watching this video. बने रहिए इस चैनल के साथ में मोर अपडेट्स के लिए।